नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Oil Corporation Limited, जिसको हम IOC के नाम से जानते हैं। ये स्टॉक 183 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 1.45% का अपमूव दिया था। मार्केट कैप है इसकी 2,58,691 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग इसकी 51.50% है। बुक वैल्यू 130 है। डिविडेंड यील्ड 6.56% है एंड फेस वैल्यू 1 है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इसका रिजल्ट आया है एंड साथ में एक और न्यूज़ आई है उसके बारे में। सो फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस यू नो इस कंपनी को कंट्रोल करती है एंड uh, यहाँ पे स्टॉक 50 एंड 200 डे में दोनों से ऊपर ट्रेड करा है, जो कि अच्छी बात है। पी रेशियो मीडियम से बिल्कुल छोटू सी ऊपर है फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे एंड वन मंथ पे देखें तो median is 5.8 and PE is 6.3। तो अगेन छोटू सी ऊपर है। वैसे बहुत ज़्यादा गैप लग रहा है, बट अगर लॉन्गर रन में देखें तो देखिए बिल्कुल छोटू सी ही ऊपर है। टेन और टेन मंथ ईयर्स में तो काफ़ी नीचे है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है हमारे पास। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें यहाँ पे तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन ने डाइव डाउन किया है एंड आज इसका रिजल्ट आ चुका है, जो कि कुछ खास अच्छा नहीं आया है यहाँ पे। तो अभी के लिए देखें तो हमारा revenue quarter on quarter sorry sales quarter on quarter decrease हुई थी। तो अभी के लिए चलते हैं हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, उसके बाद हम चलेंगे चार्ट पे एंड देन देखेंगे रिजल्ट। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए गवर्नमेंट का सॉरी प्रमोटर्स का बिल्कुल सेम है। एफ आई आईज़ ने होल्डिंग कम करी है, डी आई आईज़ ने भी कम करी है एंड यहाँ पे गवर्नमेंट की होल्डिंग बिल्कुल इंटैक्ट है एंड पब्लिक के पास लगभग वन परसेंट के आसपास ज़्यादा होल्डिंग आ गई है। Number of share holders three lakh के आसपास बढ़े हैं। अभी के लिए आ गए हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए जो हमारा टारगेट था मंथ एंड का वो कहीं ना कहीं अचीव हो चुका है। सस्टेन नहीं किया है यहाँ पे, बट येस आज गया था वहाँ पे एंड कहीं ना कहीं अचीव हो चुका है। इसको हम अभी हटा देंगे क्योंकि रिजल्ट भी आ चुका है एंड उन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के अभी चीज़ें आगे की एनालिसिस करेंगे। तो पहले ओके, तो चार्ट के एनालिसिस करने से पहले रिजल्ट पे ही चलते हैं क्योंकि उसका डायरेक्ट इफेक्ट पड़ेगा, तो ठीक है। तो अभी टेन परसेंट का इसका प्राइस बैंड है एंड आज आई हैं तीन न्यूज़, उसमें से दो रिजल्ट की हैं एंड उसके बाद एक न्यूज़ आई है जो इनका पुराना कॉन्ट्रैक्ट था उसका अप्रूवल मिल चुका है। तो चलिए चलते हैं रिजल्ट पे। तो रिजल्ट देखिए, sorry for the shocker but result कुछ खास अच्छा नहीं आया है। तो देखिए यहाँ पे जो इसको ना थोड़ा सा हम कर लेते हैं जूम, ओके अब बेटर है। तो यहाँ पे रिजल्ट देखिए, जो रेवेन्यू है क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो ऑपरेशन से आया है वो डिक्रीज़ होता हुआ यहाँ पे दिखाई दिया है एंड ये जो आ, सारी टर्म जो है वो करोड़्स में है, तो यहाँ पे डिक्रीज़ होता हुआ दिखाई दिया है।
एंड uh, जो अदर इनकम है वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें डिक्रीज होती हुई दिखाई दी है यहाँ पे। तो तो टोटल इनकम जो हमारी बनती है यहाँ पे two lakh twenty thousand three hundred ninety six point nine nine crore की बनती है। पहले थी two lakh twenty five thousand one hundred three point three seven crore की। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हमें लगभग पाँच करोड़ के आसपास का सॉरी यस पाँच हज़ार सॉरी पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का यहाँ पे डाउन मूव कहीं दिखता हुआ इनकम में लग रहा है यहाँ पे। एक्सपेंसेस की बात करें तो हम डिटेल में जाएँगे, हम टोटल एक्सपेंसेस पे जाएँगे। तो टोटल एक्सपेंसेस बारह आए हैं two two lakh sixteen thousand one hundred twenty seven point one two crore के एंड लास्ट टाइम थे two lakh seventeen thousand nine hundred twenty point two seven crore के। तो यहाँ पे एक्सपेंसेस कम हुए हैं, अगर ये बाकी चीज़ सारी चीज़ें कम हुई हैं तो यहाँ पे एक्सपेंसेस भी कम होते हुए हमें दिखाई दिए हैं। अभी थोड़ा सा इसमें नीचे चलते हैं हम। तो यहाँ पे अब जो देखने वाली बात है तो profit and loss before share and profit तो यहाँ पे आया है four thousand two hundred sixty nine point eight seven crore का। यहाँ पे आया है seven crore one hundred eighty three crore का quarter on quarter and previous year के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो तो बहुत ही ज़्यादा डाउन जंप देखा गया। तो ईयर ऑन ईयर अगर देखें तो बहुत ज़्यादा डाउन जंप देखा गया है and which is really sad to know and profit before tax जो है हमारा, क्योंकि ये जो है हमारे यहाँ पे जॉइंट वेंचर्स एंड एवरीथिंग का है तो पिछली बार कम था, इस बार थोड़ा ज़्यादा आया है। तो हमारा प्रॉफिट uh, जो रहा है, जो बिफोर टैक्स रहा है, वो रहा है हमारा forty eight hundred forty one crore का। पिछली बार था seventy four hundred nineteen crore का। बहुत बड़ा डाउन जंप देखा गया है। एंड उसके पिछली बार देखा जाए ईयर ऑन ईयर देखा जाए प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में देखा जाए तो 19,450 करोड़ का था। तो वहाँ से यहाँ का कंपैरिजन अगर किया जाए तो 15,000 करोड़ का डिफरेंस आता है यहाँ पे। तो अभी नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट आया है 3,722.63 करोड़ का and quarter on quarter previous quarter में जो था वो था 5,487.92 करोड़ का। यहाँ पे लगभग लगभग हमें fifty four minus thirty seven सत्रह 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 कितना बनेगा ये? सत्रह सौ करोड़ के आसपास का डाउन जंप देखा गया है। एंड प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से अगर कंपेयर करें तो तो मुझे कैलकुलेट करना ही नहीं है। This is this is crazy मतलब यहाँ पे लगभग लगभग कितने यहाँ पे ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास का डाउन जंप देखने को मिला है। तो दिस इज़ बिग डील तो रिज़ल्ट हमारा कुछ खास अच्छा नहीं आया है। एंड uh, मुझे लगता है कि ये पहले स्टॉक बिल्कुल स्टक किया हुआ था एंड अभी फिर से ये स्टक ना हो जाए। तो थोड़ा सा इसको नीचे करके देखते हैं एंड अर्निंग पर शेयर का कुछ दिया है। तो अर्निंग पर शेयर जो है पिछले क्वार्टर में था यहाँ पे इसको ले लेते हैं। पिछले क्वार्टर में था हमारा three point seven एंड इस बार है हमारा थ्री टू पॉइंट फाइव सिक्स। तो अर्निंग पर शेयर भी हमारा कम हुआ है, पहले प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था टेन पॉइंट फोर एट। तो यहाँ पे बहुत बड़ा डाउन जंप देखने को मिला है and I don't think Janata is going to be happy with this. So इस स्टॉक की जो दूसरी न्यूज़ है, एक तो हो गया रिजल्ट जो कि कुछ खास नहीं रहा है। दूसरी न्यूज़ जो है वो न्यूज़ ये है हमारे पास कि यहाँ पे एक it it is hereby inform that the board of Indian Oil at its meeting held on thirtieth July two thousand twenty four has accorded stage one approval for construction of greenfield terminal at Bihta, Patna में एक जगह है बिहता बिहार में, on on the Kanpur product pipeline B K P L. तो यहाँ पे इनको जो है स्टेज वन का अप्रूवल मिल चुका है एंड जिसकी कॉस्टिंग जो बैठती है वो हमारे पास बैठती है sixteen hundred ninety eight point six seven crore की। तो मतलब सत्रह करोड़ के आसपास की इसकी कॉस्टिंग बैठती है एंड इसको अप्रूवल मिल चुका है। तो ये एक अच्छी बात है। वहाँ पे यहाँ पे लिखा भी हुआ है crores as combined as resitement of existing marketing terminal and pipeline pump station in Patna for Patna and for undertaking pre project activities related thereto. तो यहाँ पे ये भी uh, थोड़ी सी अच्छी न्यूज़ है कि इसको ये मिल चुका है, बट मिक्स न्यूज़ है, रिजल्ट का मुझे लगता है काफ़ी फ़र्क पड़ेगा इस चीज़ पे, तो उस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के ज़रूर चलें। तो अभी आ गए हम इसके चार्ट पे। देखिए पहले तो हमें उम्मीद थी कि ये स्टॉक थोड़ा सा अब काफ़ी क्रॉल कर चुका है एंड अभी निकल सकता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा सिनेरियो डिफरेंट नज़र आ रहा है। रिजल्ट देखिए कुछ खास अच्छा नहीं आया है, बट बड़ी बार ये देखा गया है कि बड़ा अच्छा रिजल्ट आता है तब भी स्टॉक नहीं निकलता है, और बड़ी बार ये देखा गया है कि रिजल्ट अच्छा नहीं आता है तब भी स्टॉक निकल जाता है। बट जो हमारे पास नंबर्स हैं उन नंबर्स को ध्यान में रखते हुए हम चलेंगे एंड मुझे लगता है कि स्टॉक फिर से उसी दिशा में जाता हुआ लग रहा है एंड हो सकता है कि स्टॉक फिर से हमें कहीं ना कहीं ये देखने को मिले आ, फिर से इस रेजिस्टेंस के नीचे। तो मुझे लगता है 170 के आसपास ये स्टॉक 170 या 168 के आसपास ये स्टॉक फिर से ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। मैं ये नहीं बोल रही कि एक झटके में ही नीचे गिर जाएगा। प्राइस बैंड जो है इसका 10% का है, बट 10% की गिरावट तो नहीं मेरे को लगता है आएगी, बट येस कल कल मुझे लगता है डाउन मूव तो मिल सकता है। ये जो है सपोर्ट इसका इमीडिएट बनता है जो स्ट्रॉन्ग है थोड़ा सा 176 का, एंड इसके बाद ये भी सपोर्ट काफ़ी अच्छा है वैसे इसका, इसको भी हम लेके चल लेते हैं रेड करके ही। एंड ये सपोर्ट भी हमारा 174 का सपोर्ट बनता है, 172 का बनता है एंड देन 170 का बनता है। तो ये वाले सपोर्ट हैं एंड मुझे लगता है कि ज़्यादा हुआ तो इसके आसपास तो ये मुझे लगता है रुक ही जाएगा, बाकी यू नेवर नो कि क्या हो सकता है। तो अभी मैं कोई टारगेट नहीं लेके चल रही हूँ। फ्रेश एंट्री की बात करूँ तो बिग नो, मैं यहाँ पे होती बिल्कुल नहीं बनाती। हो सकता है कॉन्ट्रा ट्रेड हो जाए। अब कॉन्ट्रा ट्रेड क्या होता है? कॉन्ट्रा ट्रेड ये होता है कि जब सारे संकेत कहते हैं कि स्टॉक नीचे जाएगा और ऊपर चला जाता है, या सारे संकेत मिलते हैं कि स्टॉक ऊपर जाएगा और नीचे ले जाते हैं कुछ लोग, तो वो कॉन्ट्रा ट्रेड होता है। एंड यहाँ पे डिलीवरी, यहाँ पे वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम तो काफ़ी अच्छा आया था, 75.81 मिलियन का वॉल्यूम आया था, काफ़ी अच्छा आया था। एंड डिलीवरी वॉल्यूम की अगर बात करें तो डिलीवरी वॉल्यूम हमारी 33.15 की थी, बड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी, बट येस काफ़ी टाइम के बाद ये स्टॉक यहाँ से निकल रहा था तो अच्छी भी थी। एंड आज ही तो ये स्टॉक यहाँ से निकल के ऊपर बैठा था एंड इतने इतने टाइम के बाद इसने ये रेजिस्टेंस तोड़ी थी। कितने टाइम के बाद तोड़ी थी तो यहाँ पे गया था फेब्रवरी, मतलब फेब्रवरी थर्ड ट्वेंटी थ्री को गया था, तो चलो मार्च अप्रैल मई जून जुलाई ख़त्म ही हो गया है, तो मतलब पाँच महीने बाद आज ये इस इस अपनी डेन से निकला था और निकलने के बाद इसका रिजल्ट कुछ खास अच्छा नहीं आया। तो this is sad to know, but अभी के लिए थोड़ा सा संभल के चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। और ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।